Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. आज हम करने वाले हैं जी UP board का जो हमारा खंड काव्य वाला जो सीरीज चल रहा है उसमें आज हम दूसरा खंड काव्य करने वाले हैं जिसका नाम है ज्योति जवाहर। ठीक है, ये आपका सेकंड नंबर का खंड काव्य है और इसको किसने बताया है वो है हमारे श्री देवी देवी प्रसाद शुक्ल, जिन्हें हम राही कहते हैं, उन्होंने इसके बारे में लिखा है। तो पिक्चर देख के आपको समझ में आ गया होगा कि हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं। इस खंडकाव्य में हम पढ़ने वाले हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में। और इस चीज में क्या बताया है, जैसे हमने लास्ट टाइम जो पढ़ा था उसमें महात्मा गांधी के बारे में था, यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जो हैं उनको बताया गया है हमारे देश के जो विभिन्न विभिन्न राज्य हैं या विभिन्न विभिन्न जगह हैं वहाँ से इनको कंपेयर किया गया है, इनकी कथानक बताई गई है कि ये किस तरह के थे। ठीक है, तो इनकी जो महानता है उसको उन्होंने बहुत अलग-अलग जगहों पर, जो भारत के अलग-अलग जगह है जहाँ पे कुछ विशेष घटित हुआ है उन चीज़ों से इनको कंपेयर करवाया है। तो हो सकता है आपको यहाँ पर बहुत सारी स्टोरीज भी पढ़ने को मिलेंगी, जितनी मुझे आती होंगी मैं आपको बताऊंगी, जिस जिस से रिलेटेड होंगी, तो वो स्टोरीज आपको क्या होंगी उससे आप कनेक्ट कर पाओगे और आप अपनी जब कथानक लिखना होगा तब आप उस चीज़ को बहुत अच्छे से लिख पाओगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। एक और चीज़ कि ये कहाँ कहाँ पर किन किन जिलों में होगी, तो वो भी लिस्ट मैंने आपको बता दी है। कानपुर, प्रतापगढ़, मिर्जापुर, ललितपुर, रामपुर और गोंडा, इन जिलों में जो है ये वाला आपका खंडकाव्य आएगा। कौन सा? ज्योति जवाहर। तो आप में से जो भी इस जिले से बिलोंग करते हैं वो सभी ये वाला खंडकाव्य पढ़ेंगे। अब स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन जो कि पूछा जाता है कथानक के रूप में। तो हर एक का खंडकाव्य जो है हर बार मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से होते हैं, क्योंकि जिसका जो खंडकाव्य होगा बच्चा वही पढ़ेगा, सारे खंडकाव्य नहीं पढ़ेगा। तो आपसे तीन क्वेश्चन किए जाते हैं। पहला क्वेश्चन हो सकता है, मतलब तीन नंबर का ये आपके पास भाग आता है, थ्री मार्क्स का होता है, जिसमें आपको खंडकाव्य पूछा जाता है। तो क्वेश्चन एक बन सकता है जिसमें आपसे कहा जाता कहा जाता है कि कथानक बताओ इसका या कथा वस्तु बताओ। बात एक ही होती है, कथानक या फिर कथा वस्तु। या तो एक क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन या तो पूछा जाता है घटनाएं। तो घटनाएं में आप क्या बताएंगे, घटनाएं में जो भी आप पढ़ोगे उसकी स्टोरीज जो है वो आप बताएंगे कि क्या-क्या स्टोरीज हुई थी। और तीसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं चरित्र निर्माण।
ठीक है, चरित्र निर्माण ये आपको पूछा जा सकता है। तो इन तीनों में से कोई भी एक क्वेश्चन बन के आ जाएगा आपके पास और वो थ्री मार्क्स हो, एक ही क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको लिखना होगा। तो सबसे पहले आज जो हम कवर करेंगे वो करेंगे हमारा कथानक, क्योंकि ये ही सबसे ज्यादा मेन होता है। अगर आपने इसको अच्छे से कर लिया तो आप इससे चरित्र निर्माण भी ओन बना सकते हो। वैसे तो हम पढ़ेंगे ही, लेकिन अगर एग्जाम में आपने चरित्र निर्माण नहीं कर रखा है तो आप इसके बिहाफ पे आप इसका चरित्र निर्माण भी लिख लोगे काफी हद तक। तो अगर इसको अच्छे से समझ लिया तो ये दोनों तो इजीली हो ही जाएगा। और एक घटनाएं इसी का ही एक दूसरा क्वेश्चन के रूप में बन के आता है कि जिसमें आपसे घटनाएं पूछी जाएंगी। तो घटनाएं मीन्स कि उस टाइम पर कौन कौन सी चीजों से इनको कंपेयर करवाया गया था, उस तरह से होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे आपको ऐसे नहीं मिलेगा कि प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, तृतीय सर्ग, ऐसे नहीं मिलेगा। आपको एक पूरी स्टोरी बेस मिलेगी, स्टोरी पर ही सारी चीजें मिलेंगी। तो ऐसे प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, तृतीय सर्ग, इस तरह का क्वेश्चन नहीं आएगा, जो कि बाकी आने वाले खंड काव्य में या इससे पहले वाले में भी थे। तो यहाँ पर इस तरह का कोई सर्ग वाला चीज नहीं है, तो वो नहीं होगा। स्टार्ट करते हैं अब हमारा ये खंड काव्य, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि क्वेश्चन कैसे आने वाला है। शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न आपका ऐसे आएगा, तो प्रश्न के रूप अलग-अलग तरीके से हो सकते हैं। तो वो सारे प्रश्न मैंने ले लिए हैं ताकि आपको घुमा फिरा के अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसमें कंफ्यूज नहीं हो, उसमें आपको आंसर ये लिखना है जो हम पढ़ेंगे आगे। ज्योति जवाहर नामक खंड काव्य में कथानक का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। पहला क्वेश्चन तो ऐसे बन सकता है कि कथानक का सारांश लिखना है, तो सारांश अपने शब्दों में आप लिख दीजिएगा, ठीक है। दूसरा आ सकता है ज्योति जवाहर खंड काव्य की कथावस्तु लिखो। कथानक कथावस्तु बात एक ही है, तो वही लिखना है। नेक्स्ट आ सकता है ज्योति जवाहर खंड काव्य की ऐसी घटना का उल्लेख कीजिए जिसने आपको सर्वाधिक प्रभावित किया है। तो घटनाएं आ जाएंगी तो सारी घटनाएं लिख देना जो भी आपको इस वाले खंड में हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि ज्योति जवाहर खंड काव्य की कथा वस्तु जननायक नेहरू जो हैं उनके विराट व्यक्तित्व के बारे में जो अभ्युदय है उसके कथन की पुष्टि करते हुए लिखिए कि भाई जो उनका व्यक्तित्व था उनको उन्होंने किस तरह से उनका जो उदय हुआ था, उनका जो प्रारंभ हुआ था वो किस किस तरीके से हुआ था, तो वो भी आप कथानक से ही लिखेंगे। और किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं कि ज्योति जवाहर राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने वाला काव्य है, राष्ट्र की एकता को बढ़ावा देने वाला काव्य है, तो वो किस तरह से है उसका उदाहरण देना है, तो भी आप सारा का सारा यही लिखोगे जो आप पढ़ेंगे अभी। नेक्स्ट देवी प्रसाद राही यानी जिन्होंने इन्हें लिखा है द्वारा लिखित ज्योति जवाहर खंड काव्य का कथासार, कथासार का मतलब भी यही है।
नेक्स्ट, ज्योति जवाहर खंड काव्य राष्ट्रीय भावनात्मक एकात्म एकता मूलक खंड काव्य है। एकता मूलक खंड काव्य है तो इसके लिए आपको सौ उदाहरण बताना है तो भी आप यही लिखेंगे। नेक्स्ट, ज्योति जवाहर खंड काव्य की प्रभावकारिता पर किस तरह का प्रभाव डला था, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, कथानक पूरा का पूरा लिखना है। तो देखो क्वेश्चन घुमा के आ सकता है लेकिन आंसर आपको कथानक वाला ही लिखना है, जब तक कि चरित्र निर्माण नहीं आ जाता है। चरित्र निर्माण में आप उनका चरित्र लिखेंगे कि वो कैसे थे, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट है ज्योति जवाहर खंड काव्य की कथा संक्षेप में लिखिए, तो आपको कथा लिखनी है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गए। अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये जो इसका उत्तर है इन सभी प्रश्नों का, जिनका एक ही उत्तर बनता है, वो हम स्टार्ट करते हैं। ज्योति जवाहर का सारांश। खंड काव्य के आरंभ में कवि विषय प्रवेश के अंतर्गत सर्वप्रथम पंडित जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू के निधन पर उन्हें सह अस्तित्व के सरगम, अहिंसा के अनूठे छंद, मानवता के संगम, जागरण के काव्य, युग की प्रेरणा, विधाता के अछूते ग्रंथ, मनु के मंत्र आदि अनेक विशेषणों से संबोधित करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित करता है। सबसे पहले आप खंड काव्य का शुरुआत कैसे करेंगे कि खंड काव्य में जो हम पढ़ने वाले हैं कि इनके बारे में पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनके निधन पर उन्हें श्रद्धांजलि के रूप में वो क्या कह रहे हैं, बहुत अलग-अलग विशेषण यानी कि अलग-अलग विशेषताओं के बारे में उन्हें बोलते हुए उन्हें संबोधित कर रहे हैं। विशेषण पता है ना आपको क्या होता है, किसी की हम विशेषता बताते हैं। तो यहाँ पर पंडित जवाहरलाल जो नेहरू हैं उनकी विशेषता पर उन्होंने बहुत सारे विशेषण उनमें ऐड किए हैं। कौन-कौन से, कि ये क्या है, सॉरी, सह अस्तित्व के सरगम, यानी कि आज के टाइम की जो सरगम है, जो हम गीत गाते हैं उस तरह के हैं। अहिंसा के अनूठे छंद, यानी वो कभी भी हिंसा नहीं करते थे तो अहिंसा वाले थे। मानवता के संगम, मानवता उनके अंदर भरी हुई थी, ठीक है। जागरण के काव्य, यानी उनके उनके काव्य जो थे ऐसे थे जैसे मान लो, यानी वो इस तरह के थे जैसे मान लो जब भी वो बोलते थे तो ऐसा लगता था कि लोग जाग जाते हैं, इस तरह के थे। युग की प्रेरणा, युग के लिए यानी लोगों के लिए का आने वाले समय के लिए क्या थे, वो एक प्रेरणा वाले थे। तो ये शब्द जो है ये क्या है, विशेषण का काम कर रहे हैं। विधाता के अछूते, यानी विधाता से अछूते मतलब बिल्कुल अलग टाइप के थे, जैसा विधि के अनुसार होता है वैसे नहीं थे, बिल्कुल अलग पर्सनैलिटी के थे। मनु के मंत्र थे, इस तरह के अनेक विशेषणों से उनको क्या की गई है, श्रद्धांजलि दी गई है। तो जब मैं आपको बताऊंगी कि जैसे देखो भाई, आप जब कथानक लिखोगे ना तो उस टाइम पर हो सकता है आप जब लिखो तो पढ़ते वक्त तो आपको सब इजी लगेगा कि हाँ ये तो सब पढ़ने में आ रहा है, समझ में आ रहा है, लिख देंगे, इतना कुछ वो नहीं है। लेकिन जब लिखने पे आओगे ना तो वहां पर आप क्या करोगे, काफी चीजें भूल जाओगे। जो इंपॉर्टेंट चीजें आपने पढ़ते वक्त आपको लगा था कि ये तो मुझे याद रहेगी, हो सकता है वो आपसे भूल हो जाए और आप ना लिख पाओ और आपको आने के बाद लगे कि अरे ये चीज़ तो मुझे पता थी, मैं तो मैंने मिस कर दिया। तो ऐसे में आपको क्या करना है, जो भी कथानक है ना उसके लिए आप रफ में एक क्या बोलते हैं सब पॉइंट्स बना लो कि मुझे जब इसका कथानक लिखना होगा तो मुझे ये पॉइंट याद आते ही मैं उसके बारे में पांच छह लाइनें आराम से लिख दूंगी। तो अगर ऐसे आप याद, ऐसे अगर आप इस ट्रिक से करोगे तो आप बहुत अच्छे से उसको कर भी पाओगे और चांसेस है कि आपको पूरे में से पूरे मार्क्स मिल जाएं, क्योंकि आप जो कंटेंट चाहिए वो अगर पूरा का पूरा डिलीवर करते हो तो फिर मार्क्स कटने की कहीं पर भी कोई गुंजाइश नहीं होती है। तो आप क्या करना कि ऐसे पॉइंट्स बना लेना हर एक कथानक में कि कम से कम 10 से 12, 10-10 पॉइंट तो बना ही लेना, 10 से 12 पॉइंट बना लेना, ताकि आप 10-12 याद करोगे तो उसमें से 12 में से 10 ही याद रहेंगे। तो उन पॉइंट्स को याद आते ही आपको क्या लगेगा कि हाँ इसमें मुझे क्या करना है, इसमें मुझे ये चीज़ लिखनी है। तो अगर मैं पहले पैराग्राफ में से अगर मैं पॉइंट बनाना चाहूँ तो आप सिर्फ एक पॉइंट बनाना, विभिन्न विशेषणों से संबोधित किया गया है ना, तो यहाँ पे या अनेक अनेक विशेषणों से संबोधित करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित। तो ये बोलते ही आपको क्या होगा, विशेषण याद आ जाएंगे। तो जो आपने पढ़ रखे होंगे, अब इसमें से मान लो आपको 2 या 3 भी याद रहते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, आप एटलीस्ट शुरुआत जो है वो बहुत अच्छी करोगे। तो अगर शुरुआत अच्छे से करोगे तो आने वाली आगे की जो भी चीजें हैं वो बहुत अच्छी दिखेंगी और सामने वाले को समझ में भी आएगा कि हाँ आपने बहुत अच्छे से इसको पढ़ा है, समझा है और लिखा है। तो पहला पॉइंट मैं इसको यहाँ पे ऐसे बॉक्स बना के दे देती हूँ, ठीक है। तो आप भी ऐसे ही जब ये पढ़ें खंडकाव्य उस टाइम पर अपने साथ में एक नोटबुक लेके बैठ जाना ताकि आप पॉइंट्स बना दो। मेरे को जो इंपॉर्टेंट लग रहे हैं जिससे मुझे किक होगा कि हाँ मुझे ये वाला जो पॉइंट है इससे मुझे याद रह जाएगा, वैसे हो सकता है आपके लिए अगर आपको कोई और पॉइंट लगता है कि मुझे इस वाले पॉइंट से ये वाला पैराग्राफ याद रहेगा तो आप वो पॉइंट लगा लेना, ठीक है। आगे बढ़े। कथा का प्रारंभ पंडित नेहरू के अलौकिक दिव्य पुरुष के रूप में अवतार से होता है, ठीक है, जिसमें सूर्य की ज्योति है, चांद की सुंदरता है, हिमालय का स्वाभिमान है, सागर की गंभीरता है और हवा की अबाध गति है। अब कथा का प्रारंभ हो रहा है, तो कथा का प्रारंभ कहाँ से हो रहा है? पंडित नेहरू के अलौकिक दिव्य पुरुष के रूप में। सेकंड पॉइंट, ये किक होता है। जैसे ही अलौकिक दिव्य पुरुष कहेंगे तो उसके लिए आप उनकी तारीफ करेंगे। तो पहला क्या था भाई, सूर्य की ज्योति है। सूर्य की ज्योति यानी जिस तरह से सूर्य की रोशनी है वैसे उनका स्वरूप है। चांद जैसी उनकी सुंदरता है, यानी यहाँ पर उनके रूप के बारे में बताया कि जैसा उनका रूप है उसको उन, उन्होंने प्रकृति से उसका कंपेयर करवाया है। तो चांद जैसी उनकी सुंदरता है। हिमालय के जैसा उनका स्वाभिमान है, जैसे हिमालय अड़िग खड़ा रहता है, कभी किसी के सामने झुकता नहीं है, उसी तरह से उनका स्वाभिमान है।
सागर की गंभीरता है, जिस तरह से सागर गंभीर होता है, विशाल होता है, उसी तरह से वो भी हैं। हवा की अबाध गति है, जैसे हवा जो है बिना रुके कंटिन्यूअसली चलती रहती है, वैसे ही पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो भी अपने जीवन में हमेशा चलते ही रहे, कभी भी रुके नहीं। धरती सा धैर्य है उनके अंदर, मतलब धैर्य कैसा है उनका, धरती जैसा। जैसे धरती पर इतने कष्ट होते हैं उसके बाद भी वो कभी ऐसा नहीं होता है कि हाँ यहाँ से खिसक के उधर चली जाती है। धरती पर हम कुछ भी कर, आ, करते हैं तो वैसा धैर्य जो है कैसा है उनका, पंडित जवाहरलाल नेहरू का है। भारत की मिट्टी में उनका पालन पोषण हुआ। जन्मभूमि गंगा जमुना का संगम इलाहाबाद है। अब यहाँ पे उनके जन्म के बारे में बताया कि उनका जन्म जो है कहाँ हुआ था, इलाहाबाद में। पूज्य बापू के कर्म योग की प्रेरणा मिलती है। नेहरू और बापू का मिलन राम वशिष्ठ अथवा मोहन और युधिष्ठिर के समान है। क्या कह रहे हैं कि इनका जन्म जो है वो इलाहाबाद में हुआ था, गंगा जमुना के जहां पर संगम होता है यानी इलाहाबाद, वहां पर इनका जन्म हुआ था। तो आप जन्मभूमि से रिलेटेड लिख सकते हो, ठीक है, जन्मभूमि। और इन्हें क्या कहा गया है, ये जो थे वो इनको बापू यानी कि महात्मा गांधी जो थे ना, वहां से इनको प्रेरणा मिली थी, वहीं से ही इन्होंने अपने कर्म किस तरह से करने चाहिए वहां से ये प्रभावित हुए थे। तो इनके लिए क्या कहा जाता है कि नेहरू और बापू जी है ना, उनका मिलन कैसा कहा जाता है, जैसे राम और वशिष्ठ। राम हमें पता है राम जी और वशिष्ठ उनके गुरु थे, उनके हिसाब से कहा जाता है कि जैसे इन दोनों का मिलन है वैसे ही नेहरू और बापूजी का मिलन है। और जैसे मोहन, मोहन यानी कि श्री कृष्ण जो हैं, जैसे श्री कृष्ण जो हैं और युधिष्ठिर, इन दोनों के जैसे मिलन थे उसी तरह से नेहरू और बापूजी का मिलन हुआ था। तो अब तीसरा पॉइंट आप क्या डाल सकते हो, तीसरा पॉइंट आप डाल सकते हो नेहरू और बापू का मिलन। तो ये नाम याद रखते ही आपको राम जी वाला एग्जाम्पल याद आ जाएगा, तो आप वो चीज लिख देंगे। अब आपको हर एक कुछ आ, गद, आ, कुछ पैराग्राफ के बाद आपको कुछ लाइंस मिलेगी, अगर आपको याद हो सकती हैं एक दो तो आप याद कर लेना, जो भी आपको इजी लगती हैं। इससे क्या हो जाएगा, आपका कथानक जो है वो और अच्छा दिखता है। तो आप ज़्यादा नहीं, ऐसे आपको तीन चार मिलेंगे तो आप कोई भी दो अच्छे से लिख लर्न कर लेना, सारे ही हो जाते तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर नहीं हो पाते हैं तो दो तो आप अच्छे से कर लेना, जिससे आपका कथानक जो है वो बहुत अट्रैक्टिव लगे। तो क्या कहते हैं, उसका शीश, सॉरी <clears throat> यथा, यथा मीन्स जैसे, उसका आशीष और तेरा नतमस्तक ही करता प्रणाम, यों लगा कि जैसे गुरु वशिष्ठ के चरणों पर हो चुके राम, हो, हो झुके राम, अथवा मोहन के चरणों पर हो झुका युधिष्ठिर का माथा, या खोज रहा हो फिर भारत अपनी खोई गौरव गाथा। अब क्या बता रहे हैं यहाँ पर, जो ये राम वशिष्ठ है इसी से रिलेटेड एक आपको क्या दे दिया है, कुछ काव्य दे दिया है, और क्या बताया है कि उसका आशीष और यानी उनका आशीर्वाद और तेरा जो मस्तक है, वो करता है प्रणाम किसको? जैसे गुरु वशिष्ठ को कौन करते थे? राम जी जो थे वो उनका आदर सम्मान करते थे, उनका हमेशा आशीष जो था उनके ऊपर था। उसी तरह से मोहन के चरणों पर झुके रहते थे कौन? युधिष्ठिर जी, और उनका माथा उन्हीं के ऊपर झुका रहता था। और खोज रहा हो फिर भारत अपनी गौरव गाथा, और ऐसा लगता था कि भारत जो है जैसे वो अपनी गौरव जो है उस गाथा को खोज रहा हो, ऐसा कहा गया है। तो ये दो एग्जाम्पल से अगर आप राम वशिष्ठ और मोहन युधिष्ठिर से अगर आपको ये लाइन याद आ जाती है तो आप ये ऐड कर सकते हो अपने कथानक में, ठीक है। तो कथानक में अभी तक हमने कितने पॉइंट बना दिए? तीन पॉइंट बना दिए। पहला हम क्या करेंगे, हम विशेषणों से, अनेक विशेषणों से उनकी उपमा बताई गई है वो लिखेंगे। फिर उन्होंने क्या-क्या विशेषता बताई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू में, तो आप लिख सकते हैं धरती सा धैर्य, ये शुरुआत है। उसके बाद आप क्या लिख सकते हो कि भाई उनको कैसे बताया है कि वो बापूजी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, उनके कर्म जैसे वो करते थे उन्हीं के अनुसार वो अपना कार्य करते थे, तो उससे रिलेटेड आप ये वाली लाइन लिख सकते हो, ठीक है, राम और वशिष्ठ वाली। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है पंडित नेहरू के अखंड ज्योति के रूप में इस धराधाम पर अवतीर्ण होने पर कवि कल्पना के अनुसार भारत का खंड खंड अपने अखंड दिव्य रत्नों को नायक पर न्यौछावर करने को आतुर हो उठता है। अहिंसा के अग्रदूत को शिवाजी की तलवार सौंपने की योजना महाराष्ट्र बनाता है तो उसे शांति और अहिंसा के युग के लिए अनुपयुक्त बतलाया जाता है। इस पर महाराष्ट्र हिंसा और अहिंसा को परिभाषित करता है। अत्याचारी के चरणों पर झुक जाना भारी हिंसा है, पापी का शीश कुचल देना जो हिंसा नहीं अहिंसा है। अब यहाँ पे पता है क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं उनके बारे में अलग-अलग कहानियों के साथ, अलग-अलग घटनाओं के साथ उनको संबोधित करते हुए उनकी गौरव गाथा, उनकी ज्योति जो है उनके बारे में बताया गया है। तो पहला क्या कहा है कि पंडित नेहरू के अखंड ज्योति के रूप में इस धराधाम, मतलब इस जो धरती है इस पर बहुत सारी चीजें जो हुए हुई हैं और उनको कवि ने कल्पना के अनुसार ये कहा है कि भारत का खंड खंड मतलब अलग-अलग जगहों पर आपको बहुत सारे अखंड क्या मिलेंगे, दिव्य रत्नों के नायक मिलेंगे। तो बहुत सारे यहाँ पर जो भारत है यहाँ पर बहुत सारे नायक हैं और उन नायकों ने जो भी महानता वाला कार्य किया है उन सभी के लिए क्या किया है, उन सभी को न्यौछावर कर रहे हैं किस पर, पंडित जवाहरलाल नेहरू पर। कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं जिस तरह के युग पुरुष हैं उनके लिए जो भारत के और नायक हैं उन सभी का जो भी त्याग है वो सभी कहाँ है, इन्हीं के ऊपर न्यौछावर है। तो देखो क्या क्या कहा है। अहिंसा के अग्रदूत कौन, अहिंसा के अग्रदूत कौन, शिवाजी की तलवार सौंपने की योजना जो है महाराष्ट्र बनाता है।
और उसे शांति और अहिंसा के युग के लिए अनुपयुक्त बताया गया था। इस पर महाराष्ट्र हिंसा और अहिंसा को परिभाषित करता। महाराष्ट्र में क्या कहा गया था कि हिंसा और अहिंसा के लिए उन्होंने एक चीज परिभाषित की थी, क्या? कि अत्याचारी के चरणों पर अगर झुक जाए तो वो क्या है, वो भारी हिंसा है। अगर कोई आपके ऊपर अत्याचार कर रहा है और आप फिर भी उनके सामने झुक रहे हो तो वो क्या है, वो आपके नजरिए से हिंसा होनी चाहिए। और अहिंसा क्या है, अहिंसा के अनुसार उनका ये कहना है कि पापी का अगर शीश कुचल दो, जो पाप कर रहा है उसका अगर शीश कुचल दो तो वो क्या है, वो हिंसा नहीं, वो अहिंसा है। तो इस वाली लाइन को आप अपने ओन लैंग्वेज में यहाँ पर कन्वर्ट करके लिख लोगे। क्या लिखोगे कि भाई यहाँ पर जो है किसके बारे में बताया गया है, जो पंडित जवाहरलाल नेहरू है उन्हें हमारे देश के अलग-अलग खंडों में, अ, जो नायक हैं उन सभी का जो बलिदान है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू पर न्योछावर करते हुए हमारे जो, जो, अ, हमारे जो राइटर हैं उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने बताया है कि जैसे शिवाजी जो हैं महाराष्ट्र में थे और उन्होंने हिंसा और अहिंसा के ऊपर क्या बताया था कि एक उन्होंने उनकी एक अलग परिभाषा थी, तो वो परिभाषा आप इस तरह से अपनी ओन लैंग्वेज में लिख सकते हो। ठीक है, तो ये आपको टफ टफ नहीं समझ में आता तो आप इसी का ही ट्रांसलेट करके लिख सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर ऐड करोगे। तो अब अगर मैं फोर्थ पॉइंट अगर बोलूं जहां से घटनाएं वाला जो शुरू होता है, तो पहली घटना क्या लिखोगे आप, महाराष्ट्र की घटना। ठीक है, महाराष्ट्र की हिंसा और अहिंसा। तो ये आपका हो गया फोर्थ पॉइंट। Got it. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं और क्या-क्या घटनाएं हैं। नेक्स्ट है, तदंतर अतीत से प्रेरणा लेकर वर्तमान परिवेश में नया मोड़ देने और स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए प्रेरित करने हेतु गुरु रामदास की राष्ट्रीय चेतना, संत ज्ञानेश्वर का कर्मवाद, लोकमान्य तिलक का करो या मरो का उपदेश आदि सब कुछ लोकनायक पर न्योछावर किए जाते हैं। लोकनायक की हमारे जवाहरलाल नेहरू हैं, उनके लिए अब क्या कर रहे हैं, और भी चीजें जो हैं, और भी जिन लोगों ने बलिदान किए हैं, अब उनमें किन किन का नाम आ रहा है कि हमारे परिवेश में नया मोड़ देने के लिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए, ठीक है, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए जिन्होंने प्रेरित किया था कौन कौन थे, गुरु रामदास की राष्ट्रीय चेतना, संत ज्ञानेश्वर का कर्मवाद, लोकमान्य तिलक का क्या था, करो या मरो वाला जो उपदेश है, ये सारी चीजें जो हैं जिन जिन लोगों ने की थी उन सभी द्वारा जो भी सब कुछ किया गया है वो हमारे लोकनायक यानी कि हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू के ऊपर न्यौछावर किया जाता है। फिर पराधीनता के युग में संघर्षों से टकराने की क्षमता प्रदान करके उसके लिए राजस्थान लोकनायक को मंत्र देता है। और अब इसके बारे में क्या है, ले लो मेरे जीवन की निधि, जीवन का रंग ढंग ले लो, यदि पड़े जरूरत ऐसे में तो मेरा अंग अंग ले लो। आखिर ये सब कुछ भारत की माटी की ही तो माया है, भीतर से सब कुछ एक मगर बाहर से बदली काया है।
क्या कहते हैं यहाँ पर अपने जीवन को न्यौछावर करते हुए जो कुछ राजस्थान लोकनायक को मंत्र, राजस्थान लोकनायक जो हैं वो मंत्र देते हुए क्या कह रहे हैं कि मेरे जीवन की जितनी भी निधि है वो उन जो यानी मेरे जीवन में जो भी निधि है, जो भी नीतियां हैं, उन सभी चीज़ों को जिस तरह से मैं रहता हूँ, रंग ढंग, वो सब जो है ज़रूरत पड़ने पर आप ले लो, क्योंकि ये सब कुछ किसके लिए है, भारत भूमि, भारत माता जो है उसके लिए है। और ये सब क्या है, रंग ढंग रूप, ये सब एक माया है, तो ये सब चीज़ें मुझे नहीं चाहिए, आप ये सभी ले लो। तो यहाँ से आप अगर पॉइंट निकालोगे फिफ्थ पॉइंट, तो क्या है, फिफ्थ पॉइंट है स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए प्रेरित करने हेतु लोकनायक। तो उनमें सबका अगर आपको नाम याद रहते हैं आप नाम बिल्कुल लिखेंगे। ये हो गए यहाँ से फिफ्थ पॉइंट, क्लियर। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कथानक में और क्या-क्या स्टोरीज डलती हैं। इस प्रकार राणा सांगा, कुंभा, महाराणा प्रताप के गौरवशाली अतीत की कथाएं जो हैं लोकनायक के जीवन में आकर उन्हें त्याग, शौर्य और स्वतंत्रता संग्राम के लिए प्रेरणा प्रदान करती हैं। अब यहाँ पे जो हमने राजस्थान के जो लोकनायक देखे थे, कौन-कौन, राणा सांगा, कुंभा, महाराणा प्रताप, ये सब कौन थे, राजस्थान के थे ना। और इन्हीं के लिए जो हमने इससे पहले जो पढ़ा था काव्य, वो इन्हीं के लिए ही डेडिकेटेड था। तो इन्होंने जो किया था उससे हमारे जो जवाहरलाल नेहरू हैं उनको क्या सीखने को मिलेगा, उनको उनके जीवन में क्या मिलेगा, त्याग, शौर्य और स्वतंत्रता संग्राम के लिए प्रेरणा जो है वो प्रदान करती है। ठीक है, तो राजस्थान लोकनायक लिख सकते हो आप अपना फिफ्थ या सिक्स पॉइंट था ना शायद, राजस्थान लोकनायक। ये जस्ट मैं आपको आपके सहूलियत के लिए बता रही हूँ कि आप ऐसे पॉइंट अगर याद रखोगे तो आपको इजीली कथानक लिखने में हेल्प मिलेगी कि हाँ उस टाइम पे मैंने ये जो ये पॉइंट बनाया था। तो राजस्थान लोकनायक आते ही आपको राणा सांगा, महाराणा प्रताप, इन सभी का नाम याद आ जाएगा। और जैसे ही इनका नाम याद आ जाएगा तो आप इनके त्याग, शौर्य, स्वतंत्रता संग्राम, ये सब चीजें लिख पाओगे। आगे देखिए, <coughs> सॉरी, भारत की अखंडता का उद्बोध करता हुआ सतपुड़ा क्या कहता है, कहता है बूढ़ा सतपुड़ा लगा कहने हूं दूर पर मगर अलगाव नहीं, मतलब दूर हूं लेकिन अलगाव नहीं है, मतलब मैं, मेरे साथ ऐसा लड़ाई वाला सीन नहीं है। कम हुआ आज तक उत्तर से दक्षिण का कभी लगाव नहीं, और ऐसा कभी नहीं हुआ है कि उत्तर का दक्षिण से कभी लग, जो है अलग हो गया हो और कभी लगाव नहीं रहा हो, तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर सतपुड़ा जो है उससे रिलेटेड कुछ बातें आपको यहाँ कही गई हैं कि सतपुड़ा जो है वो दूर है, लेकिन ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है कि अलगाव है या लड़ाई है या हम अलग-अलग हैं, हम सब एक ही हैं। तो एकता वाला भाव जो है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब आगे देखिए, लोकनायक पंडित जवाहरलाल नेहरू के सार्वभौमिक व्यक्तित्व के निर्माण में दक्षिण भारत के जगत गुरु शंकराचार्य, रामानुज आदि का व्यापक प्रभाव प्रभाव रहा। भवभूति कालिदास की सृजनात्मक भावुकता के नायक के व्यक्तित्व में साहित्य, कला और संस्कृति की त्रिवेणी प्रवाहित की। अपर द्वारा सत्याग्रह का मंत्र मिला।
अब यहाँ पे क्या है, दक्षिण भारत जो है वहां के कौन-कौन थे, दक्षिण भारत के जगत गुरु शंकराचार्य रामानुज, इन इन्होंने भी क्या किया था, अपना बहुत व्यापक प्रभाव जो है वो यहाँ पर डाला था। तो आप यहाँ पे अपना सेवेंथ पॉइंट याद रख सकते हो, दक्षिण भारत के महान। तो महान कौन-कौन थे, महान थे शंकराचार्य रामानुज। इन सभी ने जो व्यापक प्रभाव डाला था, वो सृजनात्मकताएं, वो कला, वो संस्कृति, उन सभी का भी हमें यहाँ पर अनूठा क्या मिलता है, उदाहरण मिलता है। तो ये एक और न्योछावर करने वाली चीज है हमारे लोकनायक पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, फिर बंगाल के कृतिदास कृत रामायण कवि कंकड़ चंडीदास दौलत काजी विवेकानंद दीनबंधु के साथ भी बंकिम बाबू के वंदे मातरम की छाप जो है भारत के मानस पटल पर अंकित हुई है। अब यहाँ पे क्या बताया है, अलग-अलग जगहों से कोई कहाँ से बिलोंग करता है, कोई कहाँ से बिलोंग करता है, लेकिन फिर भी वो सभी मिलकर के, यानी इतने लोगों के लोगों का जो बलिदान है, इतने लोगों ने जो भी हमारे देश के लिए जो जो किया है, वो सभी किसके ऊपर न्योछावर कर रहे हैं, हमारे लोकनायक पंडित जवाहरलाल नेहरू के ऊपर। तो कौन कौन थे कि कृतिदास कौन थे, कृत रामायण जो कि रामायण और कवि कंकड़ और चंडीदास दौलत काजी, विवेकानंद, दीनबंधु के साथ ही बंकिम बाबू जिन्होंने वंदे मातरम जो है उसकी जो छाप जो है जो भारत पर है वो बहुत ही अलग है। नेक्स्ट, टैगोर और शरद बाबू की अमर कला, शाह जफर की जो गजलें हैं वो हृदय में क्या करती है, स्पंदन करती, स्पंदन मतलब कि हमारे हृदय की धड़कनों को बढ़ा देती हैं। तो यहाँ से आपको एक और पॉइंट मिल जाएगा कि जिन जिन्होंने हमारे देश में क्या किया है, कुछ काव्य लिखे हैं, जिन्होंने भी हमारे देश के लिए जो अलग-अलग चीज़ें लिखी हैं, जैसे वंदे मातरम है या रामायण है, ये सब चीज़ें जो हैं ये हमारे मानसिक पटल पर क्या डालती हैं, इनकी जो चीज़ें हैं वो हमारे हृदय की जो स्पंदन है, हमारे हृदय की जो धड़कनें हैं उनको बढ़ा देती हैं। तो ये भी क्या है, हमारी काव्य कृतियाँ हैं जो कि अलग-अलग हैं, अलग-अलग दो लोगों द्वारा लिखी गई हैं, और इन सभी का जो भी हमारे देश के लिए जो सब कुछ किया हुआ है वो किसके लिए है, जवाहरलाल नेहरू के ऊपर न्यौछावर है। आगे बढ़ते हैं, नेताजी के घायल सपने विकल हैं, इन सबको संजोकर वह कथानक को समर्पित करने के लिए प्रस्तुत होती हैं। असमपुरी क्षमता के साथ नायक पर न्यौछावर होता है और वह कहता है असमपुरी, ठीक है। अब असम के बारे में कुछ बातें आएंगी। यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर नेताजी जो हैं उनके जो सपने थे वो बिल्कुल घायल हो चुके थे जब उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम शुरू किया था, और उस टाइम पर जो चीजें हुई थी उन सभी को, उन सभी के लिए कथानक को कुछ चीजें समर्पित की जा रही हैं। अब आगे और क्या-क्या उनके लिए समर्पित किया जा रहा है वो है देखो यहाँ पर असमपुरी के लिए, मेरी हर धड़कन प्यासी है तेरे चरणों के चुंबन को, खेती तैयार खड़ी है रे जन मन के स्नेह सर्पण को, समर्पण को, मेरी हर धड़कन प्यासी है। अब ये कहा जाता है किसना, असमपुरी जो है उनके द्वारा जो कुछ लिखा गया था वो नायक के ऊपर न्यौछावर किया जा रहा है और ये दो लाइनें जो हैं वो इसी के लिए डेडिकेट की जा रही हैं कि भाई मेरी हर धड़कन प्यासी है, यानी मेरे दिल की हर एक धड़कन जो है वो प्यासी रहती है, किसके लिए? तेरे चरणों के चुंबन के लिए। तो यहाँ से आप एक और पॉइंट आपको मिल जाएगा कि असमपुरी जो है उनके लिए ना, ना, उन्होंने नायक के ऊपर जो न्यौछावर किया है उसके उसे वो कहते हुए क्या कहते हैं, ये दो लाइन आप लिख देना, ठीक है। तो ये कथानक जो है आपको हो सकता है थोड़ा सा लगेगा कि थोड़ा टफ सा है, लेकिन आप अगर ऐसे पॉइंट बना के लिखोगे तो आप एग्जैक्टली अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। अदरवाइज क्या होगा, आप पढ़ लेंगे लेकिन बाद में आपको वो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी और आप पॉइंट्स नहीं बनाओगे तो आप भूल जाओगे कि क्या लिखना था, कैसे लिखना था। आगे बढ़ते हैं। तदंतर बिहार भगवान बुद्ध के उपदेश, गोपा के आंसू, राहुल की तुतली बोली, तीर्थकर महावीर के उपदेश, पाटलिपुत्र का गौरवमय इतिहास, मगध की ममता, बिंबसार की आत्मकथा, समुद्रगुप्त का यश, चंद्रगुप्त का शौर्य, कौटिल्य कौटिल्य के सपने, अशोक की सत्य और अहिंसा, पुष्यमित्र के वैदिक संस्कृति संस्कृतियों का गिरजा, पतंजलि का चिंतन, नालंदा का विज्ञान और कला के तत्व, विद्यापति की भावुकता लेकर आनंद भवन में कथानक संगम के राजा पंडित जवाहरलाल नेहरू पर न्यौछावर करता है। अब देखो यहाँ पर और क्या-क्या चीजें न्यौछावर की गई हैं उसके बारे में बताया है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के ऊपर जिस जिसने भी जो जो महान कार्य किए हैं वो सारे के सारे महान कार्य जो हैं वो किन पर न्यौछावर है, पंडित जवाहरलाल नेहरू पर है। फिर चाहे वो कला से हो, विज्ञान से हो, हमारी संस्कृति से हो, हमारे सपनों से हो, हमारी सत्यता से हो, आत्मकथाओं से हो, ममता से हो, इतिहास से हो, उपदेशों से हो, या फिर किसी की बोली से हो, जिस तरह से भी हो, वो सभी चीजें जो हैं किन के ऊपर न्यौछावर है, पंडित जवाहरलाल नेहरू पे। तो यहाँ पर देखो भगवान बुद्ध जो है उन्होंने जो उपदेश दिए थे उनके लिए, गोपा के जो आंसू हैं वो, तुतली बोली में जो बोला गया था, महावीर स्वामी ने जो तीर्थकर महावीर स्वामी ने जो उपदेश दिए थे वो सारे उपदेश किन के लिए न्यौछावर है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए। पाटलिपुत्र का जो गौरवमय इतिहास है वो इस उस इतिहास के लिए, मगध की जो ममता है वो, बिंबसार की जो आत्मकथा है, समुद्रगुप्त का जो यश है, शौर्य है, उनकी जो वीरता है वो, चंद्रगुप्त का शौर्य जो है वो, कौटिल्य के सपने, अशोक की सत्य, अहिंसा और पुष्यमित्र की जो वैदिक संस्कृतियां हैं उनका गिरजाघर यानी उनका जो मंदिर है वो, जिस वैदिक संस्कृतियों की जो बात की जाती है वो सारी संस्कृतियां, नालंदा का विज्ञान, नालंदा विश्वविद्यालय जो है वहाँ का जो विज्ञान है, वहाँ की जो नॉलेज है वो, ठीक है, कला के जितने भी तत्व हैं वे सभी के सभी किनके लिए न्यौछावर है, हमारे संगम के राजा पंडित जवाहरलाल नेहरू के ऊपर सभी कुछ जो है न्यौछावर किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं इसके आगे और क्या-क्या उनके लिए न्यौछावर किया जा रहा है।
आगे क्या है? आगे उत्तर प्रदेश नायक को अपनी गोद में पाकर अपने को धन्य मानने लगा। तीर्थराज प्रयाग के संगम पर करोड़ों की भीड़ इकट्ठा हो गई। मथुरा वृंदावन अवधपुरी की गलियों में चर्चा होने लगी कि द्वापर और त्रेता के शक्तिशाली कृष्ण और राम अब नए रूप में अवतरित हो गए हैं। तुलसी के रामचरितमानस का सपना जो साकार हो गया है, सुर के गीतों के फूल बरसने लगे हैं, सर सारनाथ के सपने जाग उठे हैं और मगहर से कबीर ने उपदेश दिया है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर उत्तर प्रदेश के जो नायक हैं उनको अपनी गोदी में पाकर, अपनी गोद में यानी कि उत्तर प्रदेश की धरती पर पाकर ये जो देश है वो धन्य हो गया है, क्योंकि यहाँ पर तीर्थराज प्रयाग के संगम पर करोड़ों भीड़ जो है वो इकट्ठा हो जाती है। जैसे मथुरा, वृंदावन और अवधपुरी की गलियों में चर्चा होने लगी थी कि जैसे द्वापर और त्रेता के शक्तिशाली राम, कृष्ण और राम जो थे नए रूप में आए थे, उसी तरह से जब पंडित जवाहरलाल नेहरू का जहाँ पर जन्म हुआ था उनको कहा जाता है कि जैसे जैसे ही हमारे देश में, हमारे यहाँ पर भारत देश में क्या हुआ था, पाप बढ़ने लगा था, ठीक है, तब क्या हुआ था, राम जी और कृष्ण जी ने अवतार लिया था। उसी तरह से पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए भी इन्होंने ऐसी ही उपमा की है कि ये भी कैस, किस तरह से अवतरित हुए थे, एक भगवान की तरह जैसे अवतार होता है वैसे ही इनका अवतार हुआ था। जैसे तुलसी के रामचरितमानस, तुलसीदास ने जो रामचरितमानस का जो सपना था वो साकार किया था, और जैसे सूरदास जी ने जो क्या किए थे, जो अपने गीतों से जो फूल बरसाए थे, और सारनाथ के जो सपने थे वो अब जैसे लग रहा था जैसे जाग उठे हैं। और मगहर से कबीर जो है उन्होंने उपदेश दिया था। मगहर क्या है, मगहर जो है कबीर की जहाँ पर क्या है, जहाँ पर कबीर का निर्वाण स्थल है, निर्वाण स्थल जहाँ पर उनकी मृत्यु हुई थी। इससे रिलेटेड कुछ श्रोता जो है, मतलब कुछ लोग हैं वो क्या कहते हैं उसकी बातें मैं आपको बताऊंगी कि मगहर में क्या कहा गया था। मगहर में, मगहर एक जगह है जहां पर कबीर जी जो हैं उनका निर्वाण स्थल हुआ था, यानी कि वहां पर उनकी मृत्यु हुई थी। तो उस टाइम पर ऐसा कहा जाता है कि कबीर जो थे उन्होंने अपनी वहां जो मगहर है वहां पर क्या हुआ था कि अकाल था, अकाल पड़ा था, स्टोरी है मैं बता देती हूँ, अकाल पड़ गया था और वहां पर मतलब पानी बिल्कुल नहीं था, पूरा सूखा था। तो कबीर जी कहा जाता है कि कबीर जी ने अपनी वाणी से जब उन्होंने मतलब वो गाया तो वाणी से उन्होंने वहां पर क्या ला दिया था, पानी ला दिया था, और उस पानी से वहां पर तालाब बन गया था और वहां पे लोग जो हैं रहने लग गए थे। तो वहां पे हिंदू और मुस्लिम दोनों रहते थे। फिर जब कबीर जी की जब अंतिम समय था तो वहां पर कबीर जी जो थे उनकी जब मृत्यु होने वाली थी तो मृत्यु हुई तो वहां पर मुस्लिम भी थे और हिंदू भी थे। तो हिंदू और मुस्लिम दोनों कहने लगे कि भाई मृत्यु जो हुई है तो हमारे अनुसार, भाई हम उनका जो अंतिम संस्कार है वो हमारे अनुसार होना चाहिए। जैसे मुस्लिम कह रहे थे कि समाधि मतलब उनका वो बनाना चाहिए, क्या बोलते हैं उसे, मकबरा टाइप जिसमें दफनाना चाहिए, और हिंदू लोग जो थे वो कहते थे कि हमारे यहाँ पर क्या होना चाहिए, इनको जलाया जाना चाहिए। तो तब क्या हुआ था, जो कबीर जी जो थे वहाँ पर जब उनके जो जहाँ शव था वहाँ पर फूल पड़े थे, और उस फूल में से क्या हुआ, आधे मुस्लिम ने ले लिए, आधे हिंदू ने ले लिए। तो हिंदुओं ने अपने अनुसार उनकी समाधि बना दी और मुस्लिम ने आधे फूल लेके उनसे उनका मतलब, मतलब मस्जिद बना दी। तो अब वो मस्जिद और जो समाधि है वो दोनों ही कुछ दूरी पर ही स्थित है, और वहाँ पर कबीर जी का क्या कहा गया है, निर्वाण स्थल बनाया गया है। और उस जगह पर क्या होता है, उस जगह पर हर साल जो है तीन चार दिन का महोत्सव मनता है, मतलब वहाँ पर एक उत्सव मनाया जाता है जहाँ पे कबीर जी के बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कलाओं से रिलेटेड कुछ कुछ होता है। तो ये चीज़ अगर आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। उसी पर रिलेटेड जो मैंने आपको अभी स्टोरी बताई, उसी पर रिलेटेड आपको ये दो लाइनें इजीली याद हो जाएंगी। क्या है, हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद, काबा काशी का क्या झगड़ा, भूल से मोल न तू लेना, मजहब का ये रगड़ा झगड़ा। क्या है कि हिंदू मुस्लिम का जो मंदिर मस्जिद वाला जो चीज़ था, काबा काशी का क्या झगड़ा। अब इस तरह का जो काशी में जो कब, ये जो झगड़ा है ये इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उस टाइम पर उन हिंदू मुस्लिम ने भी ये चीज़ को समझा। तो भूल से मोल न तू लेना, जो भूल हुई है उनसे आप जो है कुछ सीख मत लेना। ये मजहब का ये रगड़ा झगड़ा, यानी जो मजहब के हिसाब से जो ये आप करते हो कि भाई हमारे अनुसार होना चाहिए, अंतिम संस्कार हमारे अनुसार होना चाहिए, तो ये जो भूल है इनसे आप सीख मत लेना कि हमें ऐसा करना है। आपको जो भी मजहब से रिलेटेड जो भी झगड़ा है उसे हमेशा समाप्त रखना चाहिए। तो ये कबीर के उपदेश थे, तो ये कबीर के उपदेश दिए गए थे। तो यहाँ से आपको क्या समझ में आया कि जो हमारी संस्कृति है, जो उनका जो जन्म है, उस जन्म को इन्होंने क्या बताया है, एक अवतार के रूप में बताया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो जन्म है उसे एक अवतार के रूप में बताया है, और कबीर के उपदेश जो हैं वो आपको इस लाइनों द्वारा याद रहेंगे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, गंगा तट पर बैठे बिठूर के नाना से हाँ भरता हुआ बोला कि अब भारत की आज़ादी का शीघ्र ही हल निकलने वाला है और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बलिदान का शीघ्र ही फल मिलेगा। बूढ़ी झांसी की रानी की आंखों के सपने टपक पड़े। रोती कल्पती झांसी की रानी सत्तावन की कुर्बानी के रूप में राखी लेकर प्रस्तुत हुई विद्रोह की आग फैलाने वाले तात्या टोपे मेरठ की चिंगारी लेकर स्वागत में पहुंच गया। अब यहाँ पे किसके बारे में बताया, यहाँ पे हमारे जो इतिहास में जो जो चीजें हुई हैं वो सारी चीजें जो हैं उसके बारे में बताया। क्या कहते हैं कि गंगा तट पर बिठूर में ना, बिठूर में जो नाना है, नाना साहब, उन्होंने क्या किया था, वहां बैठे थे और उन्होंने मतलब बिठूर एक जगह थी जहां से अंग्रेजों को भगाने के लिए वहां पर क्या बनाई जा रही थी, साजिशें बनाई जा रही थी। तो उस टाइम पर उन्होंने सोचा था कि यहाँ पर बैठ के, बिठूर में बैठ करके नाना ने क्या किया था, साजिश रची थी कि अब हमें अंग्रेजों को कैसे भी करके कहाँ करना है, यहाँ से भगाना है। तो वहां की उस आज़ादी के लिए वहां पर क्या बनाया जा रहा था, षड्यंत्र रचे जा रहे थे, उनके लिए एक स्ट्रेटेजी बनाई जा रही थी, है ना, कि हल निकाले कि किस, किस तरह से हमें आज़ादी जो है वो शीघ्र से शीघ्र मिल जाए और अठारह सौ सत्तावन के बलिदान का शीघ्र ही फल मिलेगा और अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसका फल जो है बहुत ही जल्दी शीघ्र मिलेगा। फिर झांसी की रानी जो है उनके बारे में आप लिख सकते हो कि झांसी की रानी के लिए उन्होंने जो कुर्बानी दी थी रानी ने, और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो होने लगी थी। और तात्या टोपे जो हैं वो मेरठ की चिंगारी लेकर वहाँ पर स्वागत किया था। तो ये सारे चीज़ें जो हुई थी हमारे इतिहास में वो सभी जो हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए बताए जा रहे हैं कि इतना सब कुछ जो हमारे देश में हुआ, जिन्होंने भी आज़ादी के लिए जो भी चीज़ें की वो सभी त्याग जो हैं आपके लिए क्या हैं, न्यौछावर हैं। संकोची पंजाब आज़ाद की दुल्हन के डोले को कंधे पर लेने के लिए उत्साह में पहुंच गया और कहने लगा कि जहां लाला लाजपत राय, सरदार भगत सिंह जैसे बहादुर है, वहां लज्जा लूटने का कोई प्रश्न नहीं। जिस पंजाब पर पोरस की बिजली टूटी थी। अब यहाँ से एक और चीज आपको स्टोरी समझ में आएगी, समझ में आएगी। अब देखो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो भी हमारे इतिहास में जिन जिन्होंने भी किया था उन सभी के नाम आप याद रखना, जैसे बिठूर, बिठूर के नाना, है ना, झांसी की रानी, ये लाइन आपको याद रखनी है। तो ये नाम अगर याद रखोगे तो आप इससे रिलेटेड अपने आप स्टोरी जो है लिख सकते हो इसके ऊपर। फिर पं-, संकोची पंजाब, पंजाब में क्या हुआ था, आजाद की दुल्हन यानी आजादी दिलाने के लिए क्या किया गया था, वहां पर लाला लाजपत राय जो है उनको उन, उनके ऊपर जो अत्याचार किए गए थे, उनको जो मारा गया था, उसके लिए उन्होंने क्या किए थे, पंजाब में जहां पर ये सारी चीजें हुई थी वहां पर उसके विद्रोह के लिए चीजें की गई थी। और उस टाइम पर यहाँ वहां पर कहा गया था कि जहां जिस जगह पर पंजाब में लाला लाजपत राय जैसे और भगत सिंह जैसे बहादुर हैं, वहां पर लज्जा लूटने वाले, मतलब किसी की इज्जत लूटने वाली जो चीजें हैं, ये होना सही नहीं है। और इसके साथ साथ जिस पंजाब पर पोरस की बिजली टूटी थी, पोरस क्या है, पोरस एक जगह थी, वहां पोरस के एक राजा थे, ठीक है, पोरस के राजा है, उसकी कहानी अभी बताऊंगी। पोरस के राजा, ये पोरस के राजा कौन थे, ये सिकंदर से हारे थे, आपने शायद एसएसटी में पढ़ा होगा। तो पोरस के राजा थे जो सिकंदर से हारे थे। अभी जो पोरस थे ना, ये छोटा सा ही, पहले क्या होता था, पैसे पहले ऐसे अलग-अलग नहीं था, तो ये एक पंजाब का ही एक हिस्सा था। तो वहां पर क्या था कि अलग-अलग राज्य होते थे, पहले एक इकट्ठा नहीं होता था। तो पोरस एक अ-, मतलब मजबूत राज्य था और उसका जो राजा था वो भी काफी मजबूत था। तो एक बार क्या हुआ, सिकंदर जो थे उन्होंने हमला किया। तो जब हमला किया तो सिकंदर के पास सेना बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इनके पास जो थी सेना जो थी बहुत कम थी, लेकिन फिर भी इन्होंने डरे नहीं। बाकी जैसे बाकी लोग जो थे, बाकी राज्य उनके सामने डर गए थे और अपने घुटने टेक दिए थे, लेकिन पोरस ने जो है बहुत वीरता के साथ लड़ाई लड़ी थी, फिर भी वो सिकंदर से हार गए थे क्योंकि सेना बहुत ज़्यादा थी सिकंदर की और इनके पास बहुत कम थी, लेकिन फिर भी इन्होंने सामना किया और उस युद्ध को लड़ा और उस युद्ध में ये पराजित हो गए थे। फिर उसके बाद ये उनके आगे उनको घुटने टेकने ही पड़े सिकंदर के आगे। तो सिकंदर की तलवार जहां घबरा कर लौट आई थी, मतलब ऐसा हो गया था कि पोरस के सामने जब पोरस की जो बिजली है वहां पर भी सिकंदर भी एक बार एक बार के लिए डर गया था, क्योंकि भले ही वो उसके पास सेना थी, भले ही वो जीत गया, लेकिन कोई सामना अगर करता है बिल्कुल हिम्मत के साथ तो शत्रु कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, थोड़ा सा तो डर ही जाता है। तो सिकंदर की तलवार भी जहां पर घबरा कर लौट गई थी, जहां पर सेल्यूकस की किस्मत फूटी थी, जहां पर कौटिल्य शास्त्र का महामंत्र सर्वप्रथम उद्घोषित हुआ था। तो यहाँ पर देखो आपको बहुत सारे नाम मिलेंगे, जैसे सेल्यूकस हो गया, ठीक है, वो, और कौटिल्य शास्त्र, और हमने झांसी की रानी देखा। तो ये जो महान महान नाम है, इनसे रिलेटेड आप जो है अपना बलिदान जो है वो किन के लिए न्यौछावर कर रहे हो, पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए कर रहे हो, तो ये भी चीज आप डाल सकते हो। फिर आगे बात करते हैं जहां पर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडर जो हैं और वहां पर जो विश्व की सभ्यता का जो नेतृत्व मिलता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी हम यहाँ बता सकते हैं। गुरु नानक और अर्जुन देव ने जो आशीर्वाद दिए थे, जो उन्होंने उपदेश दिए थे, अपने विभाजन की करुण कहानियां जो उन्होंने कही थी, वो सारे के सारे जो कथानक के समक्ष उन्होंने श्रद्धानवत जो चीजें की हैं, वो सभी के सभी चीजें जो है श्रद्धा के साथ उनके लिए अर्पित है। तो ये सारे जो भी बलिदान किए गए थे लोगों के द्वारा, उन महान व्यक्तियों का आप नाम लिख सकते हैं। आगे बात करते हैं, अपने अतीत की भूलों का बोझ लादे हुए कश्मीर प्रायश्चित करने में प्रस्तुत होता है। अपने निश्चय का उद्घोष करते हुए क्या बोलता है? गैरों की मर्जी से बदले ऐसी मेरी तकदीर नहीं, भारत से विलग कभी होगा कश्मीर नहीं, कश्मीर नहीं। तो यहाँ पर कश्मीर का जो, कश्मीर की जो अतीत की जो भूलें हैं, उनका जो चीजें हैं, वो सब चीजों को आप इसके द्वारा लिख सकते हो। तो ये आप लिख देंगे किसी काव्य के रूप में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कुरुक्षेत्र करवट लेकर अत्याचारी दुर्योधन के पैशाचिक उत्पातों का उत्पातों का अंत करने के लिए कथानक को अर्जुन रूप से संबोधित करते हुए क्या कह रहे हैं कि जैसे कुरुक्षेत्र में क्या हुआ था, कुरुक्षेत्र में जो अत्याचारी दुर्योधन है ना, उसने क्या किया था, उसने बहुत सारे उत्पात किए थे, बहुत सारी चीजें की थी, और अंत में उनके लिए क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कथानक जो है वो कैसे हैं, हमारे अर्जुन रूप से संबोधित करते हुए हमारे जो मेन हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू है उनके लिए कहते हैं तुम पर चरखा रूप रूपी चक्र जो है सुदर्शनधारी मोहन गांधी जी की कृपा है। जैसे क्या बता रहे हैं, अब यहाँ पे देखो कितनी अच्छी चीज कही है। यहाँ पे कह रहे हैं कि जैसे कुरुक्षेत्र में दुर्योधन जो थे वो दुष्ट थे, ठीक है, और उनके, उनके जो उत्पात थे उनके अंत करने के लिए कथानक को क्या बोला गया है, कथानक जो है अर्जुन को अर्जुन रूप से संबोधित करते हुए क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि तुम पर क्या है चरखा रूपी चक्र, यानी कि जैसे श्री कृष्ण जो थे उनके लिए अर्जुन के लिए एक क्या काम कर रहे थे, उनके लिए हिम्मत का काम कर रहे थे, वैसे ही गांधी जी जो है ना, अब यहाँ पे श्री कृष्ण के लिए किनको बोला गया, गांधी जी को बोला गया, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस गांधी जी के कर्मों के जैसे वो, वो कार्य करते थे उन्हीं के नक्शे कदम पे चलते थे। तो जैसे गांधी जी जो हैं, जैसे गांधी जो है मोहन जैसे थे, कृष्ण के जैसे हैं, वो तुम्हारी हर हर समय क्या करते हैं, सहायता करते हैं, तुम्हें आगे का रास्ता दिखाते हैं। और तुम गीता के कर्मयोगी मानवता की दिव्य ज्योति और जीवन दर्शन के लिए आओ, तुम्हारा स्वागत है। और यहाँ पर कर्मयोगी मानवता की दिव्य ज्योति के लिए किनका स्वागत कर रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू जी का स्वागत कर रहे हैं कि वो इस धरती पर आए हैं और इस धरती पर आते ही जिन जिन लोगों ने जो जो चीज़ें जो न्योछावर की, जो जो बलिदान किए हैं, वो सारे के सारे बलिदान आपके लिए हम न्योछावर करते हैं, क्योंकि आप जैसे महान पुरुष जो थे हमारे इस भारत धरती पर आए थे। घायल दिल्ली बर्बादी से दबी है, लाल किला अपराधी की भांति खामोश खड़ा है। अपने अपने अतीत की दर्द भरी कहानी को याद करता हुआ वह अपनी ऐश्वर्यहीनता की विवशता का दर्शन करते हुए बोल उठता है। क्या कहता है, अब यहाँ पर दिल्ली की जो बर्बादी है वो, लाल किले की जो कहानियां हैं वो, अब देखो यहाँ पर आपका जो एसएसटी वाला नॉलेज है ना वो भी आपको बहुत काम आएगा, क्योंकि मेरी एसएसटी इतनी अच्छी नहीं है तो बट जितना मुझे पता था मैंने उतना उतना आपको बताया। अगर आपको यहाँ पर ये चीज़ें अगर हो जाती हैं क्लिक की झांसी की रानी के टाइम पे क्या हुआ था, तो वो दो तीन चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर दोगे तो आपका कथानक जो है वो और ज़्यादा सुंदर दिख जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कैसे दे दूं मेरे मालिक हिंसा की घृणी, घृणित कहानी को, लूटा है जाने कितनों ने भोली दिल्ली की रानी को। जब दिल्ली पर जो अत्याचार हुए थे और क्या-क्या चीज़ें हुई थी, वो सारी चीज़ें जो हैं वो दिल्ली के बारे में बताया गया है कि दिल्ली में जो जो घटनाएं हुई थी, जो जो उत्पीड़न वहाँ पर हुई थी, उन सभी चीज़ों को हम कैसे बयां करें जो कि हमारी भोली दिल्ली थी उसको एक रानी के रूप में कहा है कि जैसे रानी के ऊपर उत्पीड़ना होती है, वैसे जो है हमारी दिल्ली के ऊपर जो पीड़ाएं हुई थी उसे हम कैसे बयां करें। लाल किला यमुना को अपनी क्रांतिकारी चिंगारियों को देखते हुए तुरंत आनंद भवन पहुंचने का अनुरोध करता है और यमुना कथानक का अभिनंदन करने के लिए संगम पर पहुंच जाती है। इस प्रकार सभी ने भेंट के रूप में अपनी संचित निधि को कथानक के लिए न्योछावर कर दिया। इस प्रकार क्या हुआ, सभी ने हर भारत के हर एक कोने से जहां जहां से जिस जिसने जो जो चीजें जो हैं संचित की थी, इकट्ठा की थी अपने पास, जो उन्होंने एक आ, क्या बोलते हैं उसको, एक उन्होंने जो अपने बलिदानों का जो भी इकट्ठा किया था चीजें, वो सभी की सभी नीतियां जो हैं वो किन्हें समर्पित कर रहे हैं, न्योछावर कर रहे हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू को कर रहे हैं। और सारा भारत पंडित नेहरू में आत्मसात होकर संपूर्ण भारत का प्रतीक बन गया है। और पंडित, पंडित नेहरू जो हैं उनके लिए जिस जिसने भी जहां जहां से भारत के जिस जिस कोने ने जो जो चीजें की हैं वो सभी समर्पित करके क्या बताया है, भारत को एक प्रतीक बनाया है कि संपूर्ण एक भारत क्या है, एक भारत है। अलग-अलग थे, अलग-अलग जगहों से, जैसे दिल्ली का बात बात किया हमने, पंजाब का बात किया हमने, दक्षिण भारत का बात किया, तो सभी मिलकर के क्या बना, एक भारत का प्रतीक बना। जग लगा देखने मानचित्र, भारत न मिला तुझ, भारत न मिला तुझको पाया, जब देखा तुझको नैनों में भारत का चित्र उतर आया। वेरी नाइस और बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस चीज को जरूर जरूर लिखना, बहुत अच्छा लगेगा ये। जब लगा देखना दे, अब जब मानचित्र देखने लगे तो मानचित्र देखने पे हमको भारत नहीं दिखा, लेकिन जब आंखों में देखा तो आंखों में देखते ही क्या दिखा कि संपूर्ण भारत जो है वो सामने खड़ा है। तो ये लाइंस जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर लिखना। तो यहाँ पर जो है हमारा कथानक जो है वो कंप्लीट होता है, जिसमें पहला क्वेश्चन जो आपको पूछा जाता है। तो अब अगर हम समराइज करें जिसको आपको ध्यान रखना है, तो आपको क्या ध्यान रखना है कथानक में। पहली चीज तो आप ध्यान रखेंगे कि जहां से शुरुआत हुई थी, तो आप विशेषण वाली बात जो है वो लिखना। दूसरा आप क्या लिखेंगे, दूसरा आप लिखेंगे जब किसके बारे में बात की गई थी, उनका, उनकी विशेषताओं के बारे में बात की गई थी कि उनको सूर्य के अनुसार, सूर्य की ज्योति के अनुसार बताया गया था, धरती सा धैर्य बताया गया था, तो चंद्रमा से सुंदरता बताया गया था। ये सारी चीजें आप लिखेंगे। तीसरे में आप उनकी घटनाओं से शुरू कर देंगे कि क्या-क्या घटनाएं हुई थी, तो घटनाएं जो हैं वो आप लिखना शुरू करेंगे। जैसे आप राम वशिष्ठ वाला जो है एक वो लिख सकते हो। दूसरा उन्होंने जो आ, क्या बताया है, गांधी जी को जो है आ, श्री कृष्ण के रूप में बताया है, मोहन के रूप में, वो आप लिख देंगे। झांसी की रानी के बारे में आप लिख सकते हैं। और जो जो बलिदान हुए थे वो सारी चीज़ें जो हैं वो आप ऐड करते हुए अपने कथानक को एक अच्छे रूप में कंप्लीट कर सकते हैं। कबीर का जो उपदेश है वो आप लिख सकते हैं। लास्ट में आप ये वाली लाइन जो है ये लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपने कथानक को अच्छे से प्रेजेंट करते हुए पॉइंट्स के साथ अपने कथानक को लिखना है और इस तरह से करने से आपकी ये जो खंड काव्य है ये बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी हमको इसमें दो क्वेश्चंस और करने हैं, जिसमें हमको एक तो चरित्र निर्माण देखना है और घटनाओं में तो आप ये घटना लिख सकते हैं। एक और क्वेश्चन भी आता है, प्रतिपाद्य विषय भी आता है कि ये किस विषय के रूप में है, किस तरह से है, वो सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और इसके और जो प्रश्न हैं उनको समझेंगे कि और किस किस तरह से प्रश्न आते हैं। तो thank you so much, bye bye and take care.